उज्जेन के दाने गेट शेतर में संचालित होने वाली किराने की दुकान पर पहुंचकर खाद विभाग के अधिकारियों ने की जांच उजयन के दानी गेट शेत्र में किरानी की दुकान पर शास्के गेहूं और शास्के चामल खरीदा जा रहा है बड़े ही पैमाने पर इसके सूचना उजयन कलेक्टर आशीश सिंग और खादिवेभाग अधिकारियों के पास लगतार पहुँच रही थी जिसके चलते कलेक्टर आशीश सिंग ने संग्यान दिया और जाच के दिर्देश दिये खादे विभाग के अधिकारियों के टीम वहां पहुंची दानी गेट शेत्र में संचालेथ होने वाली किराने के दुकान पर करीब 200 क्विंटल गेहूं मिली अधिकारियों के टीम ने जांच की पूछताच की कि ये कहां से आया है और कैसे आया है तुकान संचालक का कहना था कि मैंने किसानों से गेहूं खरीता है अम मामला दर्ज होने के बाद जान शुरू की जा चुकी है उज्जैन से विरेंदर शर्मा की रिपोर्ट